और अब बात करते हैं देवास की, जहां के ग्राम पंचायत सिया के सरपंच उम्मीदवार राजेंद्र चौहान का कहना है कि उन्हें युवाओं का साथ मिल रहा है। ग्राम पंचायत सिया से राजेंद्र मुन्नालाल चौहान ने सरपंच पद के लिए चुनाव लड़ा है। राजेंद्र चौहान योग्य, शिक्षित और ईमानदार, निष्ठावान उम्मीदवार के रूप में यहां पर उभरे हैं। राजेंद्र चौहान युवा लॉबी के साथ साथ ग्रामीणों की भी पसंद बनते जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि उनकी प्राथमिकता है कि गांव में नल जल योजना लागू करवाना, स्ट्रीट लाइट लगवाना, शमशान कब्रिस्तान की बाउंड्री वॉल और सौंदर्यीकरण के साथ ही गांव में सीसीटीवी कैमरे भी लगवाना है। वहीं गांव में नल, सड़क, गंदगी सहित कई मुद्दों पर उन्हें काम करना है। राजेंद्र चौहान गांव में कई समय से सेवा के काम में भी सक्रिय हैं, जिसको लेकर ये गांव में सरपंच पद के लिए ग्रामीणों की पसंद बन रहे हैं। मगर इनके दावों में जनता की क्या राय है और वो क्या कहती है, आइए हम आपको सुनाते हैं। Bureau report, Virat news.
युवा चुनाव में खड़े हुए हैं राजेंद्र चौहान जी, किस नज़रिए से देखते हैं आप उनको, क्या कार्य रहेंगे?
राजेश चौहान के लिए अच्छी नज़र से देखता है, या नए युग का छोरा है, ये काम करेगा, काम करके दिखाएगा, जो समस्या गांव की है जो सब पूर्ण करेगा। और जो बच्चा बच्ची जो स्कूल का हर गाड़ी घोड़ा के सब के लिए हम सब समर्थन है उसके साथ में, और आगे भी रहेंगे ना, अभी भी रहे।
आपके यहाँ से एक राजेंद्र चौहान जी प्रत्याशी हैं सरपंच पद के लिए, तो अभी खड़े हुए, तो किस प्रकार की कार्य प्रणाली मानते हैं और क्या लगता है आपको विकास कार्य जो रहेंगे आगे किस प्रकार का कार्य रहेगा इनका?
एक तो राजा युवा उम्मीदवार है, पढ़ा लिखा शिक्षित है और गांव में वैसे पहले से सेवा करता आ रहा लोगों की, तो हमें तो बहुत उम्मीद है कि वो आगे भी गांव के लिए अच्छा काम करेगा, कुछ पद मिल जाएगा तो ज़्यादा वो काम कर पाएगा।
अच्छा, गांव में अभी किस प्रकार की कमियां मानते हैं कि ये गाँव होना चाहिए
हाँ, हमारे गांव में एक तो नाली की प्रॉब्लम है, एक स्ट्रीट लाइट की प्रॉब्लम है, कुछ सीसीटीवी कैमरे, कुछ कुटीर की प्रॉब्लम भी है, तो हम उम्मीद है कि राजा इसको पूरा करेगा।
को लेके,
उनका अभी चुनाव से पहले भी सामाजिक और सभी ग्रामीण क्षेत्रों में सभी से संपर्क रहता है और अच्छे बड़े अच्छे कार्यकर्ता हैं और उनसे उम्मीद है कि गांव के विकास को बड़ी तेज़ी से बढ़ाएंगे।
उनकी जीत का क्या प्रतिशत मानते हैं आप?
जीत उनका 85% जीत के विजेता है वो। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो जीत के आएंगे और गांव का विकास करेंगे।
अच्छा, उनके कुछ रोल।
बताइए, आप कौन से वार्ड से उम्मीदवार हैं और किन किन मुद्दों के लिए खड़े हुए हैं?
मैं ग्राम सिया पंचायत से उम्मीदवार हूँ। इस ग्राम सिया पंचायत में 3 गांव आते हैं, सिया, पूरा और दुर्गापुरा। सरपंच पद के लिए उम्मीदवार के लिए खड़ा हुआ हूँ और गांव के काफ़ी मुद्दे हैं जिनके लिए मैं उन मुद्दों को जनता के लिए सामने लाना चाहता हूँ और जनता की मदद करना चाहता हूँ। इस मुद्दे में सबसे पहला मुद्दा तो ये है कि गांव में पर्याप्त पानी की सुविधा नहीं है। जहाँ पर कोई मोहल्ले में बोरिंग नहीं है, कई मोहल्लों में नल की सुविधा नहीं है पानी के साथ।
हमारे गाँव में। उसके बाद जो रोड बने हैं उसकी नालियाँ का पानी लोगों को तकलीफ होती है। और कुछ हमारे गांव में काफ़ी लोग जो गरीब लोग हैं जिनकी गरीबी रेखा के पास नहीं बने, वो हमको पास मुहैया करवाना है। और हमारे गांव के अंतर्गत काफ़ी लोगों के कच्चे मकान हैं जो उनको अभी तक पर्याप्त तरीके से आवास योजना मिली नहीं है, वो आवास योजना को लाभ दिलाना है और ग्रामीण लोगों की मदद करना है। इस मुद्दों को लेकर मैं खड़ा हुआ हूँ। और हमारे गांव में जैसे कब्रिस्तान है, उसके बाद में शमशान है, इनमें कोई रास्ते नहीं है ठीक से, जो बारिश में बहुत सारी समस्या आती है जाने आने में।